निमस्कार दोस्तों स्वागत हमें चरनल लेटास स्वाल में और आज 65 BPSC DI का क्वेशन लेकर आया हूं और इस्टेटिक्स का जो पार्ट है यह GS1 में आपको पूछा जाता है चार में से दो क्वेशन बनाना है 36 नंबर 36 बाहत तो यह भी लाइन ग्राफ का क्वेशन नंबर 14 है इसका और हम लोग देखेंगे इसमें क्या है प्रोडक्शन लाक बेल्स दिया रूवन बेल्स बराबर क्या होता है 170 kg यह BPSC को मेंशन करना चीए नहीं किया और इसमें क्या है kg पर हेक्टर में प्रेटिक्टिविटी दिया और एक चीज़ हम लोग और जानते है ए ऐस資नरओ नंसूंड़े में देखते हैं हम लोग्या करेंगे है साथ कि में कितना है यह 16 में कितना दिया रहky और प्रोडक्षन में में देखते हम लोका चांज वा है प्रोडक्षन में हम लोग देखेंगे है 16-14 भाय 2014 गुदू सो यह आपको कितना जाएगा चोज अवे चाहिंहें से यहां से sing एक ऑनसर हो गया और अप्रृटिवूट्य देखला था अ 1 दू सबस्तों धाया च में देख और ने चला मेंस सी साफ तब उन्हें सो यह आपको पर्सेंटेज जाएगा 37.53 यह आपका आंसर होगे भी पार्ट को देख लेते हैं इन हामेनी हेक्टेयर कोटें वाज कोटें वाज ग्रोण इन 2009 तूजन मतलब 910 और 1011 ठीक है तो यहाँ पर क्या फिर हमको पूछ रहा है एरिया हम लोग पर अगा इडिया बता होगे तो प्रोडक्शन बाय प्रोडेक्टिवीटी तो ये क्या होता है केजी पर हेक्टेयर में होता है और ये केजी में होता है ठीक है ये चीज को यहां से हम लोग ध्यान रिखेंगे बी बाले पार्ट में क्या कर रहा है कि 2009-10 में क्या कर रहा है 2009-10 में 2009-10 में हम लोग देख लेते हैं 2009-10 में ये क ऊपर में यहां पर एडिया कितना कर रहे है 9.10 में, यह 15.25 है यह 14 खlliक है तो हम लोग क्या रहने करते हैं यह निकल लेंगे अर्य ए माल लेते हैं यह Protection मेरा कितना हो गया 9.10 का यह हो गया 15.25 गुना 170 क्योंकि यह बेल से दिया हुआ है 170 डिवैडर बाइ 511 इसमें कर देंगे और यह हो जाएगा 210 11 के लिए कितना हो जाएगा 14 गुना 170 बाइ 587 यह आपको जाएगा 5.07 लाक में दिया हुआ लाक एक्टेयर और यह आपका हो जाएगा 4.05 लाक एक्टेयर यह यहाँ पर यह हो जाएगा यह यह आंसर हो जाएगा यह रिक्वाइड एडिया यहां पर रिक्वाइड कोश्चन नमबर सी में हम लोग देखेंगे कि हमको यहाँ पर टेबल हम चुछ फोड़ा सा बना कर तो और अगले कोश्चन में देखते हैं मैक्सिमम परसेंटेज इंक्रीज पूछ दिया तो फिर यहां मैक्सिमम एडिया खुद दिया एक हमको ग्राब बनाना होगा यह तीन चीज़ का तो यह पर प्रोडेक्टिविटी का परसेंटेज चेंज है और यहां पर मेरा एडिय तो अब इस कोश्चन को हम लोग कैसे बनाएं इस कोश्चन को बनाने के लिए यहां देखिए यह जो होगा इन दोनों का सबसे फ़रे प्रोडेक्शन चेंज में देखेंगे तो कि आ जागा 15.5 ठीक है तो 14-15.5 डिवाइड़ बाइ 15.5 गुना 100 करेंगे तो यह वेल्यों आ जाता है हमको माइनस 9.68 तो यहां पर सम लोग लिखेंगे माइनस 9.68 शिमिलर्ली क्या फिर इन दोनों का निकाल लेंगा तो यह कितना आ जाएगा यह आ जाएगा 14.29 आप लोग निकाल लेंगे इसका माइनस 6.25 माइनस 6.67 इसका जाएगा 8.93 और इसका माइनस 8.20 पर से प्रोडिक्टिवीटी चेंज में फिर देखेंगे इन दोनों का कितना होगा इन दोनों को यहां पर हम निकाल के दिखाते हैं कि कितना है यह 373 माइन माइनस 427 divided by 427 गुना 100 करेंगे इसका वेल्यों आ जाएगा माइनस 12.65 पर इन दोनों का देखेंगे इन दोनों का कितना आएगा 37.53 2.92 माइनस 1.14 माइनस 2.11 माइनस मतलब का डिक्रीज दिखा रहा है ऐसा कुछ नहीं यह ऐसा लिग दिए अब बात चलते हैं एडिया की ए अधिया हम लोग कैसे निकाल लेते हैं 2004 पांच के लिए एरिया देखते हैं 2004 पांच के लिए ती कितना जाएगा 15.5 गुना 170 बेल्स को कनवर्ट के इसका फिर प्रोड़ेक्टिवीटी कितना है 427 इसको हम लोग निकाल लेंगे तो यह कितना आ जाएगा 6.17 ठीक है तो यहा आपको आजाएगा 6.38 यह जाएगा 5.30 यह जाएगा 4.83 यह जाएगा 4.56 यह जाएगा 5.073 यह जाएगा 4.055 ठीक है तो यहां पर से क्या है कि हम लोग सबका एडिया निकाले जैसे फिर से हम लाज में इसका बता देता है इसका कितना जाएगा 14 इंटू 170 डिवाड़े र यह जाएगा इसको कल्कुलेट करके देखला 14 इंटू 170 डिवाड़ेड़ वाई 587 तो यह जाएगा 4.055 ठीक है तो यहां से हम लोग एडिया निकल के अब हम लोग देखता है सी पार्ट में कि सी पार्ट में मेरा क्या है क्या क्या पूश्चन पूछा है कि कोटर प्रोड़क्शन है स्वन मेक्सिमम परसेंटेज डिक्रीज एस कंपेर टू लास्ट यह तो मेक्सिमम परसेंटेज डिक्रीज प्रोड़क्शन में कितना है इस समय देखेंगे इसमें देखते हैं कि मेक्सिमम परसेंटेज डिक्रीज क्या है यह 9.68 है इससे कोई ज कह रहा है कि cotton production has percentage increase productivity productivity में क्या कर रहा है कि percentage increase क्या है maximum productivity वाला टेबल में जाएंगे यह productivity का टेबल है यहां देखिए 2006 साथ में सबसे ज्यादा है 37.53 तो 2006 07 में 37.53 यह क्या है maximum productivity का चेंग पुश्चन नमबर इमें चलेंगे यह में क्या कर रहा है कि which year the cultivation was lowest ठीक है and how much percentage of the maximum area तो सबसे पहले हम लोग minimum area देख लेते हैं तो minimum area मेरा इस ख्याल से तके सबसे ज़्यादा minimum किसमें आ जा रहा है तो 4.055 जो है यह मेरा minimum हो जा रहा है और मेरा highest कितना हो जा रहा है यह हो जा रहा है तो minimum में पहले लिखेंगे minimum में लिखेंगे 2000 10 11 में कितना है 4.055 इसका percentage पूछा है percentage with maximum area तो पूछा है तो 4.055 divided by 6.381 into 100 यह मेरा आ जाएगा 63.54 परसेंटेज यह मेरा answer हो गया है एफ नंबर में चलते हैं है एफ में क्या कर रहा है कि I am assuming the cotton price was one two five zero per quintal ठीक है तो what would have been the income of farmer was 5 hectare का जमीन है इस दो जर आठनो का बात कर रहा है ठीक है आठनो का बात कर रहा है यानि आठनो में यहा कितना है पांस्व 22 दिया हुआ है इसका दिया वैसे क्या है रेट क्या बोल रहा है यहां पर 1250 पर 100 केजी इसका क्या जाएगा रूपीस 1250 700 पर, इतना रूपीस पर kg हो जाएगा इतना रूपीस पर kg हो जाएगा ठीक है, अब इनका इंकम निकालते हैं हम लोग इंकम तो इसमें कितना है 5 हेक्टेर का जैमीन है productivity 522 है rate कितना है 1250 वट है 100, इस सारा को multiply कर देंगा, इसका कितना 32625 रूपिया जो है इसका आंसर हो जाएगा इसका इनकाम हो जाएगा क्या इसको मेल्टिप्लाइ करके जब स्वालु कर देंगा और कुछ भी नहीं करना वीडियो देखने के लिए धन्यवाद